हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू you all. और मैं विनय स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इस इनिशिएटिव में, जिसमें आज हम बात करेंगे INTERGENIC INTERACTIONS के बारे में। In the last video we talked about intragenic interactions और we can say allelic interaction. मतलब क्या था अभी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ हमने बात की थी तीन चीज़ों के बारे में जिनको हम बोलते हैं intragenic interaction, incomplete dominance, codominance and multiple allelism. इनका क्या मतलब है कि यहाँ पर एक ही जीन की दो एलील्स की इंटरेक्शंस के बारे में हमने बात की थी। जब एक जीन की दो एलील्स इंटरेक्ट करेंगी तो किस तरह का इफेक्ट होगा ऑन the phenotype. लेकिन आज हम जो बात करेंगे वो हम करेंगे इंट्राजेनिक INTERGENIC इंटरेक्शन, यानी कि दो जीन्स जब आपस में इंटरेक्ट करेंगी तो क्या इफेक्ट होगा उस एक फिनोटाइप पर। यहाँ पर देखिए, अगर हम मेंडल सर के एक्सपेरिमेंट्स की बात करें तो मेंडल सर क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कि each character is governed by a single gene, कि एक जीन एक कैरेक्टर को कंट्रोल करने के लिए, जस्ट लाइक आपके स्किन कलर, आपके स्किन कलर को कंट्रोल करने के लिए वहाँ पर एक ही जीन है, वहाँ पर एक ही जीन है, ठीक है ना। आपके स्किन कलर को कंट्रोल करने के लिए एक ही जीन है, लेकिन उस जीन की एलील्स हो सकती हैं दो, ठीक है ना, यानी कि इसी जीन की फॉर्म्स हो सकती हैं दो, ठीक है, एक डोमिनेंट हो सकती है, एक रिसेसिव हो सकती है, जैसा कि मेंडल सर बताते हैं। बट बहुत सारे केसेस ऐसे भी हैं जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा जीन जो डिफरेंट लोकाई एंड डिफरेंट जगह पर, देखिए यहाँ इस चीज़ को ऐसे समझिए आप, ये क्रोमोसोम है, ठीक है, ये क्रोमोसोम है। अब आपके कोई भी दो कैरेक्टर्स के हम बात करते हैं, जैसे आपके हेयर कलर, ठीक है, हेयर कलर के लिए जो जीन है वो यहाँ पर प्रेजेंट है मान लीजिए, ठीक है जी, कैपिटल एच मान लेते हैं, ठीक है। और आपके जो हेयर पैटर्न है उसके लिए जो जीन प्रेजेंट है वो मान लीजिए यहाँ पर है, और हेयर पैटर्न को हमने पी से डिनोट कर दिया, ठीक है। तो ये डिफरेंट LOCUS हो गए, डिफरेंट LOCUS मतलब क्रोमोसोम पर अलग-अलग जगह जो है, जो प्लेसेस जो है, पोजीशंस जो है, उनको हमने LOCUS बोला, एंड प्लूरल में हम उसको लोकाई बोल देते हैं, ठीक है। सो डिफरेंट LOCUS पर या डिफरेंट लोकाई पर प्रेजेंट ये दो जीन्स जब आपस में इंटरेक्ट होंगी तो किस तरह से एक ही कैरेक्टर को जिनको ये दोनों इफेक्ट कर रही हैं, ठीक है, उनको किस तरह से मॉडिफाई करेंगी, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। आप समझ रहे हैं कि ये जीन, देखिए यहाँ पर अगर मैंने आपको यहाँ जो एग्जांपल बताया, मतलब अकॉर्डिंग टू मेंडल कि ये जो जीन है ये हमारे हेयर कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है और ये जो जीन है हमारे हेयर पैटर्न के लिए रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन ऐसे भी बहुत सारे केसेस जहाँ पर ये दो जीन एच और पी दोनों अलग-अलग कैरेक्टर से अलग-अलग ट्रेट को कंट्रोल नहीं करती, बल्कि एक ही कैरेक्टर को क्या करती हैं, कंट्रोल करती हैं, एक ही कैरेक्टर को ये कंट्रोल करती हैं। तो जब ये दोनों आपस में इंटरेक्ट होंगी तो किस तरह से इस कैरेक्टर के फिनोटाइप में चेंजेस होंगे, उनके बारे में हम बात करेंगे आज इन INTERGENIC INTERACTIONS में, ठीक है। ये इंटरेक्शन कैसी है, नॉन एलीलिक। एलीलिक तो क्या थी, ये दो एलील्स थी, एलील्स तो क्या, एक ही जीन की फॉर्म को हम क्या कहते हैं, एलील्स बोलते हैं, ठीक है। नाउ जीन्स जैसे मैंने आपको बता दिया ऑन द सेम और डिफरेंट। अब देखिए ये, ये चीज़ तो आप याद ही रखना हमेशा, जब तक हम INTERGENIC INTERACTION की बात करते हैं तब तक genes located on different loci of same और डिफरेंट क्रोमोसोम, चाहे वो इस क्रोमोसोम पर हो चाहे वो इस होमोलोगस पेयर दूसरे पर हो, दोनों ही जीन आपस में इंटरेक्ट कर सकती हैं, ठीक है। तो ये लाइन तो आप हमेशा याद रखेंगे कि gene located at different loci of same chromosome और डिफरेंट CHROMOSOMES, ठीक है जी। Two pairs of non allelic independent gene, independent है दोनों अपना अपना काम करेंगी, ठीक है, करेक्टर को किस तरह, लेकिन इनकी इंटरेक्शन जब होगी तब किस तरह से मॉडिफिकेशंस आएंगी उनके बारे में बात। तो नॉन एलिलिक है और इंडिपेंडेंट है, ठीक है, ये सारी बात आपको आई थिंक क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो मेंडल सर के हम एक्सपेरिमेंट से कुछ अलग हट के बात करेंगे, जैसे हमने लास्ट वीडियो में भी की थी और अब भी हम बात करेंगे भाई। तो पांच टाइप्स की ये इंटरेक्शंस देखने को मिलते हैं, complementary, collaborator, duplicating, epistasis and supplementary. आज की वीडियो में हम बात करेंगे फर्स्ट टू के बारे में, COMPLEMENTARY, COLLABORATOR, देन कल की वीडियो में हम बात करेंगे डुप्लीकेटिंग, एपिस्टेसिस एंड सप्लीमेंट्री के बारे में, ठीक है। Okay, so let get started with the complementary genes. देखिए कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब समझिए पहले तो क्या है। कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? पूरक, ठीक है ना, या कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है? पूरक, ठीक है ना, मतलब एक दूसरे को पूरा करने वाली कोई चीज, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर देखने वाली चीज ये है कि दो एलील, दो जीन्स है, दो जीन्स है, gene A and gene B. अब ये जो दोनों जीन है जब ये अकेली प्रेजेंट होंगी, चाहे वो डोमिनेंट कंडीशन हो या रिसेसिव कंडीशन, ये दोनों कोई भी एक्सप्रेशन नहीं दिखाएंगी जब ये अकेली प्रेजेंट होंगी। यहाँ पर साफ लिखा है alone can not show its phenotypic effect. ये डोमिनेंट जीन जो हैं डोमिनेंट फॉर्म में है लेकिन अपना इफेक्ट नहीं दिखा रही हैं when they are present alone, when they are present alone. Are you getting my point? यानी कि इन दोनों जीन्स को एक साथ आना पड़ेगा, ठीक है। देखते हैं कैसे। When present together they interact to show its effect. जब साथ आएंगी तो ये अपना इफेक्ट दिखाएंगी। और एफ टू जनरेशन, अगर हम डाई हाइब्रिड, क्योंकि हम दो जीन्स के बारे में यानी कि दो करेक्टर्स के बारे में बात करें तो di hybrid, di hybrid cross के बारे में बात कर रहे हैं। और डाई हाइब्रिड क्रॉस में हमें याद था कि डाई हाइब्रिड क्रॉस में हमारे पास जो फिनोटिपिक रेशियो था वो क्या था, nine is to three is to three is to one, यही था ना, यही था, nine is to three is to three is to one he ratio था। किसका रेशियो था ये? देखिए मोनोहाइब्रिड क्रॉस की जब हमने बात की थी, मोनोहाइब्रिड क्रॉस में जो रेशियो आया था मोनोहाइब्रिड वो थ्री इज टू वन था फिनोटिपिक रेशियो। लेकिन वहीं जब हमने डाई हाइब्रिड क्रॉस की बात करी थी एफ टू जनरेशन में तो ratio nine is to three is to three is to one आ गया था, ठीक है ना, यही रेशियो आया था ना, ओके। लेकिन अब देखिए रेशियो क्या आएगा, अब आएगा नाइन इज टू सेवन, अब देखिए वो सेवन कैसे आता है, ठीक है। एग्जाम्पल यहाँ पर है LATHYRUS ODORATUS. तो LATHYRUS ODORATUS नाम का एक प्लांट है, उसके फ्लावर के बारे में बात करते हैं। देखिए अब यहाँ पर देखिए, एक हमने वाइट वेर, एक वैरायटी ये ले ली, मान लीजिए ये मेल प्लांट है और ये फीमेल प्लांट है, ठीक है। इसके पास जो कंडीशन है, इसके पास जो कंडीशन है वो कुछ इस तरह की है, कैपिटल सी है दोनों डोमिनेंट और जो स्मॉल पी है यानी कि रिसेसिव, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, small C and capital P, यानी कि दोनों जीन्स एक साथ नहीं आ रहे हैं। देखिए है डोमिनेंट कंडीशन में, यहाँ पर ये पी डोमिनेंट है, यहाँ पर सी डोमिनेंट है, लेकिन इस प्लांट के अंदर, इस पर्टिकुलर प्लांट के अंदर ये दोनों अलग-अलग हैं, साथ तो नहीं आए ना भाई, हम यही तो कह रहे हैं ना कि साथ नहीं आए हैं, ठीक है ना। जब साथ आएंगे तो देखिए क्या होगा, ठीक है। तो ये वाइट वैरायटी यानी कि कोई एक्सप्रेशन नहीं है यहाँ पर भी, वाइट, वाइट कलर है फ्लावर का, यानी कि वाइट कलर का मतलब तो कोई कलर ही नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, वाइट है, तो ये अलग है। अब देखिए एफ वन जनरेशन जब हमने करवाई तो दोनों के दोनों जीन्स साथ आ गए, यानी कि जो नेक्स्ट जनरेशन आई, यानी कि इन दोनों का जो बेटा या बेटी जो भी हुआ, ठीक है, समझने के दृष्टिकोण से सिर्फ बता रहा हूँ कि इस, इन दोनों प्लांट्स के जो अब नई प्रोजेनी आई तो उसमें हमने क्या देखा कि दोनों जीन्स साथ आ गई। जब दोनों जीन्स साथ आ गई, अरे भाई कैसे आई दोनों जीन्स साथ, अब आप कैसे बताएंगे भाई, ऐसे ही तो बताएंगे भाई। यहाँ पर आपने क्या लिया, यहाँ पर गैमेट्स ले लीजिए सी पी, ठीक है ना, यही तो आएगा भाई, स्मॉल पी कर देता हूँ इसको, ठीक है। और यहाँ पर क्या आएगा, स्मॉल सी और जो है कैपिटल पी। तो इन दोनों को जब आप करेंगे हमेशा यही तो गैमेट आएंगे ना, सेम ही तो है ना, तो सेम गैमेट आएगा तो क्या बन जाएगा ये सी सी और पी पी, ये फर्स्ट जनरेशन बन गई ना हमारी, एफ वन जनरेशन बन गई। तो एफ वन जनरेशन में हमारे पास कैसा कलर आया, पर्पल। तो दोनों ने अपना इफेक्ट दिखाया, कब दिखाया, लेकिन जब दिखाया तब ये दोनों एक साथ आए ये जीन्स। तो ये जीन्स एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, एक दूसरे के पूरक हैं, यानी कि कुछ ना कुछ कमी रह रही होगी अकेले में, जो कि ये कोई कलर या कोई एक्सप्रेशन नहीं शो कर पा रहे थे फिनोटाइप में, ठीक है। जब हमने इनकी सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया, यानी कि एफ वन को फिर से एफ वन से ही करवाया, तो हमारे पास कुछ इस तरह का रेशो आया। रेशो आना क्या चाहिए था एफ टू में, अगर हम डाईहाइब्रिड क्रॉस की बात करें तो nine is to three is to three is to one, नौ तीन तीन एक, बट आया क्या नाइन इस टू सेवन। कैसे आया और ये क्या आया, देखिए नौ तो आए पर्पल और सात आए वाइट। अब देखो वाइट कहाँ होगा, वाइट वहाँ होगा जहाँ पर ये देखिए अकेला है, यहाँ पर पी नहीं है, कैपिटल पी नहीं है यहाँ पर। फिर यहाँ देखिए, यहाँ पर भी सी तो डोमिनेंट है लेकिन पी फिर से रिसेसिव कंडीशन है। यहाँ देखिए, यहाँ पी डोमिनेंट है लेकिन सी रिसेसिव, यानी कि दोनों जीन जब जब साथ आएंगे। अब देखिए यहाँ पर दोनों साथ हैं, यहाँ पर दोनों साथ हैं, यहाँ पर भी दोनों साथ, तो पर्पल एक एक्सप्रेशन शो कर रहे हैं, ठीक है। अब ये हो कैसे रहा है, इसके पीछे का रीजन ढूंढते हैं। देखिए रीजन कुछ इस तरह से है। अब देखिए देखिए ये बात तो आपने सेंट्रल डोगमा तो आपने पढ़ा होगा ना, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। देखिए डीन, ये जीन या डीएनए एक ही बात है। डीएनए से हमेशा क्या बनता है, डीएनए से बनता है एमआरएनए, ये बात हमें पता है, मैसेंजर आरएनए बना। और कौन सा प्रोसेस यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है आपका ट्रांसक्रिप्शन। यहाँ पर कौन सा प्रोसेस, ट्रांसक्रिप्शन। तो ट्रांसक्रिप्शन जब डीएनए में होता है तो एमआरएनए बनता है। एमआरएनए जब ट्रांसलेशन होता है इसमें एमआरएनए में, तो क्या बनते हैं, प्रोटीन्स बनते हैं। क्या बनते हैं, प्रोटीन्स। और ये प्रोटीन्स ही तो सारे हर एक हमारे जो बॉडी में जितने भी हमारे फिनोटाइप है और जो भी हम हमारी बॉडी फंक्शन परफॉर्म कर रही है वो सब ये प्रोटीन ही तो है। भाई आप खुद देखिए, कोलेजन क्या है, प्रोटीन है। फाइब्रिनोजन क्या है, प्रोटीन है, ठीक है। इसके अलावा हेमोग्लोबिन क्या है, प्रोटीन है। एंजाइम्स क्या है, प्रोटीन है, ठीक है। तो एक रिएक्शन को कैटालाइज करने के लिए एक एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि हमारी बॉडी में ग्लूकोज को अगर हम किसमें कब तब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, तो उसमें हमें क्या चाहिए, हेक्सोकाइनेज नाम का एंजाइम चाहिए। तो इसी तरह हमें एंजाइम चाहिए। तो यहाँ पर भी इस प्लांट में भी एंजाइम। अब रॉ मटेरियल यहाँ पर प्रेजेंट है। जीन सी, जीन सी ने अपना प्रोटीन बनाया यानी कि एंजाइम बनाया, और उस रॉ मटेरियल ने, एंजाइम ने यहाँ पर क्या किया, इस रॉ मटेरियल को एक प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया जिसको हम बोलते हैं क्रोमेजन। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, लेकिन ये कैसा है, क्योंकि फाइनल प्रोडक्ट आ गया, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है ये क्रोमेजन, ठीक है। और ये कैसा है, वाइट है, ठीक है। तो जब सी जीन सी अकेला हुआ तो हमें क्या मिल रहे थे, वाइट कलर के फ्लावर मिल रहे थे। अब जीन पी भी आ गया, जीन पी फिर से अपना एंजाइम बनाएगा और इस इंटरमीडिएट प्रोडक्ट क्रोमेजन को एंथोसाइनिन, एंथोसाइनिन जो कि पर्पल कलर का प्रोडक्ट है, इसमें कम वो कर देगा, क्या कर देगा, कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो अब देखिए, अब जब दोनों जीन प्रेजेंट है, अब मान लीजिए यहाँ पर जीन सी ना हो तो क्रोमेजन नहीं बनेगा, और यहाँ पर जीन पी ना हो तो एंथोसाइनिन नहीं बनेगा। तो दोनों जीन एक दूसरे का पूरक है। यहाँ पर जब जीन सी प्रेजेंट है तो जीन पी को भी प्रेजेंट होना पड़ेगा ताकि पर्पल कलर आए। तो अब यहाँ पर हमने देखा कि ये जो कंडीशन है ये कलर्ड होगी और ये जो कंडीशन होगी कलरलेस होगी, ठीक है। और ये कंडीशन अगेन कलर्ड हो जाएगी एफ वन जनरेशन वाली, जैसे कि हमने, क्योंकि सी और P, capital C capital P दोनों साथ आ गए। यहाँ पर हम कैपिटल सी और कैपिटल पी की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना स्मॉल की बात, क्योंकि स्मॉल आ तो अभी भी साथ रहे हैं दोनों, लेकिन ये दूसरे एलील है, रिसेसिव एलील साथ आ रहे हैं। रिसेसिव की बात नहीं, डोमिनेंट आने चाहिए साथ में। मैंने यहीं पर स्टार्टिंग में आपको बता दिया। Each dominant gene alone cannot see effect its phenotypic effect, but when present together they interact to show its effect. Are you getting my point? तो COMPLEMENTARY जीन का मेरे हिसाब से आपको CONCEPT पूरा समझ में आ गया होगा। अब आता है COLLABORATOR। COLLABORATOR का मतलब क्या होता है, हम बोलते हैं ना कोलैबोरेट कर लो, मतलब सहयोग कर लो, सहयोगी जीन्स, तो एक दूसरे का सहयोग करेंगे। ये देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पर भी वही चीज़ आप याद रखेंगे कि genes either present located at different loci of same और डिफरेंट CHROMOSOMES, ठीक है। लेकिन अब काम कैसे करेंगे वो देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये अपना इंडिपेंडेंट एक्सप्रेशन शो करेंगे जब ये अलोन प्रेजेंट होंगे, अकेले, वहां पर अलोन काम नहीं कर रहे थे, साथ आकर काम कर रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जब ये साथ आएंगे ना दोनों डोमिनेंट कंडीशंस, भाई इंडिपेंडेंट तो अपना अलग-अलग काम ये कर रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझ लीजिए, मान लीजिए एक है मोनू ठीक है, तो ये मोनू नाम का जो बंदा है ये अपना कोई बिजनेस कर रहा है, ठीक है। ये मान लीजिए मास्क, आजकल मास्क पॉपुलर है तो ये मास्क का बिजनेस अपना कर रहा है, ठीक है। और एक है सोनू, तो ये सोनू जो है ये किसका बिजनेस कर रहा है, ये सैनिटाइजर का बिजनेस कर रहा है अभी, ठीक है। अब क्या हुआ, इन दोनों ने क्या कर लिया आपस में, अब अकेले तो भी, अकेले भी तो बिजनेस कर रहे हैं ना, ऐसा तो नहीं अकेले कोई बिजनेस ही नहीं कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है ना। वहाँ था COMPLEMENTARY के केस में होता तो क्या होता, मोनू भी कोई बिजनेस नहीं कर रहा, सोनू भी कोई बिजनेस नहीं, लेकिन जब दोनों साथ आएंगे तो इन्होंने एक पर्टिकुलर बिजनेस स्टार्ट कर दिया। लेकिन अब क्या है COLLABORATOR में क्या है कि ये भी अपना बिजनेस कर रहा है और ये भी अपना बिजनेस कर रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ, अब जब ये सिर्फ मास्क का बिजनेस कर रहा था, ये सैनिटाइजर का बिजनेस कर रहा था, अब जब ये दोनों साथ आए तो इन्होंने क्या शुरू कर दिया, ये दोनों ने एक पूरी केमिस्ट शॉप ही स्टार्ट कर दी। अब केमिस्ट शॉप में सिर्फ मास्क और सैनिटाइजर तो आपको मिलेंगे नहीं, उसमें तो आपको बाकी, अ, जो है आपकी ड्रग्स और जो है मेडिसिन हैं वो भी मिलेंगी, ठीक है। तो अब एक नया बिजनेस इन दोनों का स्टार्ट हो गया। तो पहले भी तो एक बिजनेस कर रहे थे ना ये, लेकिन अब एक नया, तो एक दूसरे के सहयोग से एक नया बिजनेस। तो वही बात ये कह रहा है कि इंडिपेंडेंट भी एक्सप्रेशन शो कर रहे हैं, अलोन अकेले हैं जब भी, लेकिन जब दोनों डोमिनेंट साथ आ जाएंगे तो एक नया फिनोटाइप प्रोड्यूस करेंगे, एक नया बिजनेस स्टार्ट कर देंगे, जैसे मोनू और सोनू ने यहाँ पर किया। तो मोनू और सोनू यहाँ पर एक तरह से दो जीन्स हैं, ठीक है। इसका example comb shapes in fowl या पोल्ट्री आप कह सकते हैं, हैन या कॉक में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, अब देखिए चार तरह के ये जो है कोम्ब, ये वाला जो स्ट्रक्चर है ना, ये इस तरह का जो स्ट्रक्चर बन रहा है ऊपर सर के ऊपर जो है, अब एक कोम्ब मतलब एक तरह से इनके जो बाल है एक तरह से ऐसे मान लीजिए, ठीक है, हेयर्स इनके। तो ये जो शेप है इसको हम कहते हैं सिंगल, ये वॉलनट, ये जो है आपकी वॉलनट मतलब अ-, अखरोट आपको पता ही, ठीक है, ये पी मटर और ये रोज़, रोज़ जो फ्लावर है, ठीक है। तो ये इस तरह के चार पैटर्न अलग-अलग होते हैं, ठीक है, COMB SHAPES IN FOWL या पोल्ट्री, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पर कैसे क्या हो रहा है। देखिए भाई, ये एक जीन है पी, ये पी जीन जो है यानी कि ये है मोनू मान लीजिए, ठीक है। तो ये जो पी जीन है वो पी शेप, ये पी कोम्ब शेप आ रही थी इस जीन के एक्सप्रेशन से, डोमिनेंट फेज में, डोमिनेंट फॉर्म में जब ये होगा तो ये पी कोम्ब शेप प्रोड्यूस करेगा। आर जो है वो रोज शेप्ड, अ, कोम्ब प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, लेकिन डोमिनेंट, याद रखिएगा डोमिनेंट कंडीशन में। गैमेट्स हमने बनाए तो गैमेट्स में हमारे पास एफ वन जो जनरेशन आई उसमें क्या हुआ, जब ये दोनों, अब देखिए दोनों साथ आ गए, पी और आर, अभी दोनों साथ आ गए। अब दोनों साथ आए तो क्या हुआ, देखिए पी ने अपना बिजनेस, ये पी भी नहीं है रोज भी नहीं है, तो नई, नया ही कोम्ब शेप आ गया, और वो कोम्ब शेप कौन सी आई है, वॉलनट। जैसा मैंने आपको बताया कि मोनू बिजनेस कर रहा था मास्क का, सोनू कर रहा था सैनिटाइजर का, लेकिन जब दोनों साथ आए तो दोनों ने केमिस्ट की शॉप खोल ली। ऐसे ही वॉलनट हो गए यहाँ पर। तो F one generation, F one generation फिर से सेल्फिंग जब हम करवाएंगे तो सेल्फिंग करवाएंगे तो क्या आएगा हमारे पास, देखिए अब जहाँ जहाँ दोनों साथ होंगे वहाँ वहाँ क्या हो जाएगा, वॉलनट आ जाएगा। नो में तो यानी कि वॉलनट आ जाएगा, जहाँ पर एक प्रेजेंट होगा यानी कि पी है तो पी, आर है तो रोज, भाई पी से पी और आर से रोज। और जहाँ पर दोनों ही नहीं होंगे वहाँ पर क्या हो जाएगा, वहाँ पर तो कुछ और ही आ जाएगा, सिंगल शेप आ जाएगी। और देखिए अब रेशियो देखिए nine two three two three, यानी कि मेंडल से मैच कर रहा है। लेकिन मेंडल से ये बात मैच नहीं कर रही। मेंडल सर ने तो क्या बोला कि भाई एक जीन एक करेक्टर को ही कंट्रोल करेगी, लेकिन यहाँ पर तो दो, एक करेक्टर को कंट्रोल करने के लिए एक से ज़्यादा जीन भी है, ठीक है। तो कॉम्ब शेप को करेक्टर, अ, जो है कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर जीन पी भी है और जीन आर भी है। बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये हमने बात की COLLABORATOR. तो आज के लिए मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। आप और भी, अ, अच्छे से इसको देख लीजिएगा, एग्जाम्पल्स को याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम्पल से जनरली पूछ लिया जाता है, रेशो पूछ लिया जाता है, एग्जाम्पल्स पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो अच्छे से इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, पढ़ने की कोशिश कीजिए, तो पढ़ेंगे तो बार बार पढ़ेंगे तो और अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो रेशियो था नाइन इस टू सेवन था, यहाँ पर जो रेशियो है COLLABORATOR में nine is to three is to three is to one था, यानी कि मेंडल सर वाला ही रेशियो है, ठीक है। So till then bye, take care and thank you, thank you very much.